Hello friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel rising Ghorawal पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त परमेश्वर सिंह और आज हम डिस्कस करने वाले हैं decimal to hexadecimal conversion. तो देखते हैं इसके एग्जांपल्स। दोस्तों आप जानते हैं कि डेसिमल नंबर सिस्टम में 0 1 से लेकर 9 तक के डिजिट्स अलाउ होते हैं और इसका बेस होता है 10। वहीं हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में 0 1 2 से लेकर 9 तक के डिजिट्स और उसके अलावा A B C D E F characters allow होते हैं और इसका बेस होता है 16 मीन्स 16। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने दो एग्जाम्पल लिया हुआ है। इन एग्जाम्पल्स को हम एक एक करके सॉल्व करते हैं। तो पहला एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं पहले 16 1 5 5। तो इसमें हमें 16 से भाग देना है जब तक कि वो संख्या 16 से छोटी ना हो जाए। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये 9 बार भाग जाएगा, 16 नंबर 144 होता है और बचेगा आपका 144, 6 5 11, 11 का मतलब हो गया बी, यहाँ पर लिख दीजिए बी। अब इसके आगे भाग जा नहीं सकता क्योंकि संख्या 16 से छोटी हो गई है। अब इसको हम रिवर्स में लिख लेते हैं, जैसे हम बाइनरी को लिखते हैं उसी तरह से इसको भी लिख लेते हैं 9b। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं 9b। बिल्कुल सिंपल वे में, जैसे आप डेसिमल टू बाइनरी करते थे बिल्कुल उसी तरह से करना है इसको भी। नेक्स्ट एग्जाम्पल को भी कर लेते हैं 2550। इसमें भी हम 16 से भाग देते हैं तो पहली बार 1 से भाग जाएगा और हो जाएगा 95, आप 16 85, 5 बार भाग जाएगा और इस बार बचेगा 15 और हो जाएगा 150, 16 नौ 144 और बचेगा आपका 6, 6 यहाँ पे लिख दीजिए और फिर आप यहाँ पे 16 से भाग दीजिए तो 16 नौ 144 9 बार भाग जाएगा और बचेगा 15, 15 का मतलब F, यहाँ पर लिख दीजिए F। तो इस तरह देख सकते हैं। अब ये इसमें भाग नहीं जाएगा क्योंकि ये 9 है और ये 16 से छोटा है इसलिए भाग नहीं जाएगा। अब इसको हम रिवर्स में लिख लेते हैं 9F6, 9F6। तो यहाँ देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल वे में हमने इसका कन्वर्जन कर लिया है। इस तरह से आप और एग्जाम्पल्स लेकर के आप ट्राई कर सकते हैं और बिल्कुल आसानी से आप डेसिमल नंबर से हेक्साडेसिमल नंबर में कन्वर्जन कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप एक बार हमारे चैनल को विजिट करें, वहाँ पे इस प्रकार के बहुत सारे वीडियोस हमने अपलोड किए हुए हैं जिसे आप वहाँ पे जाकर देख सकते हैं। Thank you.